वेल्कम टू बानिक स्मार्ट क्लास, मैसेव जोति प्रकास, आज हम डिस्केशन करेंगे एक ट्रिक के बारे में, वो है आप का होकी रिलेटेड कॉप्स जो आता है, उसके बारे में हम डिस्केश करेंगे, होकी बहुत सारे स्कोर्ट्स होते हैं, जो कॉम्पिटेटिव बहुत ही इंपोटन्ट होता है, लेकिन आज हम डिस्केश करेंगे, होकी गेम के रिलेटेड कॉप्स के बारे में, तो आपका जो ट्रिक्स होगा, वो हो जाएगा, आर्डी बर्मन, ठीके, तो हमारा ट्रिक होगा, आर्डी बर्मन, तो मैं एक स्टोरी बताऊंगा, उसके हम जान लेंगे, टोटल कौन से कौन सी कॉप आता है, हमारा होकी रिलेटेड, तो देखिए, आर्डी बर्मन, आर्फर आपका आजाएगा, रंगा स्वामी कॉप, ठीके, उसी तरीके से आपका डी फर आजाएगा, ध्यान चंद, कॉप, वो भी होकी रिलेटेड कॉप हो ज ठीके, सो आर्डी खतम हो गया, उसके बाद आते हैं, उनके बेगम, बी फर बेगम रसूल बेगम कॉप, आपका बी फर बेगम रसूल बेगम कॉप आजाएगा, उसके बाद वो पांच किर्दार के बारे में देखते हैं, वो पहली बार किर्दार होता है, कौन सा ना आगा फिर उसके बाद कोन आते हैं आपका राजा रंजित सिंग आ जाते हैं उसके बाद जो किरदार देखते हैं उनका नाम होता है मुरुगाम एक गौड होते हैं लेकिन हमारा यहाँ पे जो कॉप होगा वो होगा मुरुगप्पा गोल्ड कॉप उसके बाद एक किरदार आता है उनका नाम होता है आजलान सहा कॉप वो नेक्स्ट बाला हमारा होकी रिलेटेड कॉप हो जाएगा आज लास्ट में वो देखते हैं जो इंडिया का पहले भी प्राइम मिनिस्टर बने थे उनका नाम है जबहालाल नहरू तो नहरू कॉप इडिज दा लास्ट वान और इडिज नहरू कॉप रिलेटेड टू दा होकी इवेंट तो बच्चो यह बहुत ही इंपर्टेंट है यह याद करना है आपको R.D. बर्मन R. फर रिंगस्वामि कॉप दी फर ध्यांचन कॉप B. फर बेगम रसूल बेगम कॉप और A. फर आगाखान कॉप उसके बाद आ जाएगा R फर राजा रंजिस सिंग कप उसके बाद आ जाएगा M, M फर मुरुकपपा गोल्ड कप उसके बाद आ जाएगा A, A फर आजलान सहा कप आण लास्ट में आपका आ जाएगा N, N फर नहरु कप बच्चो यह याद कर लेना है बहुत ही important for your examination so मुझे एक answer बताना है, answer क्या बताना है, एक question आएगा exam में, which of the following cup is not related to the hockey sports मुझे बताना है, option A आपका आजाएगा, R रांगा स्वामी कप, option B आपका आजाएगा नहरु कप, option C आपका आजाएगा, बेगम रसुल, बेगम कप and option D आपका आजाएगा रंजिक ट्रफी, सो इन में से कौन सा answer सही है, मुझे comment session में बताना, thank you